दोस्तो चॉकलेट वाइन वीडियो के फस्ट पार्ट में मैंने आपको दिखाया किस तरीके से हमें चॉकलेट की वाइन बनाने के लिए मस्ट को तयार करना है वाइन मस्ट मतलब की वाइन बनाने के लिए तयार किया गया घोल जिन दोस्तोंने chocolate wine वीडियो का first part नहीं देखा है वो चैनल पर जाके वीडियो देख सकते हैं या फिर मैंने description box में link दे दिया है अप link पे भी click करके video को देख सकते हैं चलो दोस्तों अब आगे का process भी देख लेते हैं दोस्तो वाइन मस्ट को फर्मंट होते हुए 7 दिन हो चुके हैं आज 8 वा दिन है आज मैं इसे चान लूँगा कुछ कोको पाउडर एकटा होके उपर कतलियों के रूप में एकटा हो गया है उसे चान कर अलग कर देना है चानने के लिए मैं एक कपड़े का इस्तमाल करूँगा कोई भी सूते कपड़ा ले लिजिए या आप छलनी का भी इस्तमाल कर सकते हैं बारिक छलनी ले लिजिए उ दो दिन बाद देखूंगा चॉकलेट की वजह से अगर जाग आए चॉकलेट की वाइन में अक्सर उपर की तरफ जाग आ जाते हैं कोई प्रॉबलम वाली बात नहीं कोई इंफेक्शन नहीं है वो वो चॉकलेट की वजह से जाग आते हैं अगर ऐसा हुआ तो उसे दुबार clean होनी चालू हो जाएगी तो दोस्तों मिलते हैं कुछ दिन के बाद 20 दिन पहले मैंने इस wine को बनाना शुरू किया था अब इसको check कर लेते हैं पहले तो room की मैंने light बंद कर दी है और दूसरे phone की flashlight इसके पीछे डालेंगे और check करेंगे light अगर उपर से नीचे तक एकदम clear एक जैसी नजर आ रही है तो इसका मतलब हमारी wine clean है wine बनके बिलकुल तयार है अब इसको decant कर लेते हैं decant करने के लिए मैंने एक glass bottle ली है जिसे मैंने अच्छे से sterilize कर लिया था दो bottle ली है मैंने और ये मैंने लिया है plastic का एक pipe ये glucose चढ़ाने वाला pipe है pipe के सिरे को container के अंदर डाल देंगे pipe को बिलकुल नीचे नहीं लेजे के जाना नीचे east है तो इसे उपर की ही तरफ रखना है बिलकुल नीचे नहीं लेके जाना बीच में रखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं मतलब east को touch ना करे pipe उसे उपर उपर रखना है और हमें दूसरे सिरे पे कोई भी sterilize कपड़ा लगा लेना है उसे अपने तरफ खीचेंगे मूँ से जिस तरीके से बॉटल में वाइन आनी शुरू हो गई है इस बात का ध्यान रखे pipe को बिलकुल bottom में रखिए मतलब तली में रखिए ताकि कम से कम हमारी वाइन हवा के oxygen के संपर्क में आए अगर oxygen के संपर्क में वाइन ज्यादा आएगी तो vinegar में convert हो जाएगी दोस्तो चोकलेट वाइन के साथ साथ यहाँ पर मैंने mix fruit और banana wine के भी कुछ container रखे हैं इनकी भी वीडियो मैं जल्द ही upload कर दूँगा आप चाहें तो सारी wine को एक ही बार में decant कर सकते हैं मैंने दो bottle wine यहाँ पर ले ली है तो दोस्तो टेस्ट कर लेते हैं अपनी चोकलेट की wine थोड़ी सी strong में अको लग रही है पर अच्छी बनी है अपनी wine दोस्तो wine की quality तभी पता लग जाती है जब हमारी wine की clarity अगर हमारी wine clear है तो obviously automatically हमारी wine अच्छी ही बनेगी दोस्तो यूँ ही बने रही है मेरे साथ पोर बनाते रही है wine और enjoy करते रही है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत